आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में दो सबसे बड़ी अपडेट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो वीडियो की पहली अपडेट है वो भारत के दो मित्र देश आमने सामने आ चुके हैं। इसके अलावा वीडियो की जो नेक्स्ट अपडेट है वो F-35 को लेकर है। तो क्यों अमेरिका अपने सबसे बेहतर फाइटर जेट को भारत को भेज रहा है, इसके पीछे क्या वजह है, तो इन दोनों ही अपडेट के बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाला हूं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे जैसे रशिया और यूक्रेन का जो युद्ध है वो आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे ही पूरी दुनिया के लिए जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो ज़्यादा बढ़ रहा है। तो अभी फिलहाल रिसेंटली ही आपने सुना होगा कि ईरान के ऊपर एक बहुत ही बड़ी ड्रोन की स्ट्राइक हुई है। इसमें ईरान की जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है, इसके अलावा जो ड्रोन बनाने की फैसिलिटी है वहाँ पे भी ड्रोन से हमले किए गए हैं। इसके अलावा ईरान के जो हथियार के एमुनेशन डिपो है उसके ऊपर भी ड्रोन से एक बहुत ही बड़ी स्ट्राइक को अंजाम दिया गया है। ड्रोन स्ट्राइक के पीछे सबसे बड़ी वजह थी कि लगातार ईरान के द्वारा रशिया को अपने जो कामिकाजी ड्रोन है उनको सप्लाई की जा रही थी और इन ड्रोनों की वजह से यूक्रेन का बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा था। ये तो हो गई पुरानी बात, पर अभी रिसेंट में ही एक बहुत ही बड़ा इवेंट हुआ है। तो जो भारत के दो मित्र देश है इसराइल और रूस, तो उनको बीच एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है। तो रशिया ने इसराइल को चेतावनी देते हुए कहा है कि वह Russia Ukraine War में यूक्रेन की हेल्प ना करे। कई रिपोर्टों में यह बताया जा रहा है कि Russia Ukraine War में अगर इसराइल यूक्रेन की हेल्प करता है तो जो रशिया है वह भी सीरिया की हेल्प करेगा, जिसकी वजह से इसराइल को भी कई प्रॉब्लम हो सकती है। रशिया का इस तरह से बयान क्यों देना पड़ा, तो इसके पीछे दो सबसे बड़ी वजह है। तो पहली, ईरान के ऊपर हुई ड्रोन स्ट्राइक, तो इसके पीछे कौन जिम्मेदार है उसको लेकर भी कोई बड़ा सा खुलासा नहीं हुआ है, पर कयास तो यही लग रहे हैं कि इस ड्रोन स्ट्राइक के पीछे इसराइल का हाथ हो सकता है। इसके अलावा कई रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है जो इसराइल का सबसे एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम है आयरन डोम, उसकी सप्लाई इसराइल यूक्रेन को कर सकता है। तो अगर यूक्रेन को आयरन डोम सिस्टम मिलता है तो वह रशिया के लिए एक बहुत ही बड़ी चुनौती बन सकती है, क्योंकि जो आयरन डोम सिस्टम है वो लो एल्टीट्यूड के एयरक्राफ्ट, इसके अलावा हेलीकॉप्टर, क्रूज मिसाइल को भी मार सकता है। तो इसके काउंटर में रशिया के पास हाइपरसोनिक मिसाइल तो है जो कि इस एयर डिफेंस सिस्टम को बड़ी ही आसानी से चकमा भी दे सकती है, पर जो अटैक हेलीकॉप्टर है, क्रूज मिसाइल है, इसके अलावा लो फ्लाइंग फाइटर जेट को यह एयर डिफेंस सिस्टम बड़ी ही आसानी से तबाह कर सकता है। तो जो आयरन डोम सिस्टम है वो रशिया के लिए एक बहुत ही बड़ी चुनौती बन सकता है। तो इसी वजह से रशिया के द्वारा यह बयान दिया गया है। इसके अलावा यूक्रेन के पास अभी फ़िलहाल जो एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है उनकी मिसाइलें या तो ख़त्म हो रही है या तो वह कैपेबल नहीं है कि वह मॉडर्न रशियन वेपनों को काउंटर कर सके।
तो अभी फ़िलहाल इसी वजह से अमेरिका अपना पैट्रियट सिस्टम भी यूक्रेन को देने वाला है। और इसके अलावा अगर यह आयरन डोम सिस्टम भी यूक्रेन को मिल जाता है, यह चीज़ रशिया के लिए बहुत ही ज़्यादा बुरी साबित होने वाली है। इसके अलावा वेस्टर्न कंट्री और यूएस यूक्रेन को टैंक भी प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये जंग आगे जाके थोड़ी और भी खींच सकती है। ओवरऑल बात करें तो यह दोनों ही देश भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, रशिया और इसराइल, क्योंकि भारत की जो मेन हथियार सप्लायर है वह यह दोनों ही कंट्री है। तो रशिया अत्याधुनिक हथियार भारत को प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इसराइल भी अपने घातक एयर डिफेंस सिस्टम और ड्रोन टेक्नोलॉजी भारत को प्रोवाइड करवाता है। ये Russia Ukraine War है वो दिन प्रतिदिन लंबा खींच रहा है और जितना ज़्यादा लंबा खींच रहा है उतने ही ज़्यादा दुनिया के अलग अलग देशों के लिए मुश्किलें बढ़ा रहा है। तो हम यही प्रार्थना करेंगे कि Russia Ukraine War जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए। अब हम वीडियो की नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो आप सभी को पता होगा कि एरो इंडिया 2023 में अमेरिका अपना सबसे एडवांस तरीन फाइटर जेट यानी कि F-35A को भेजने वाला है। जो अमेरिका का F-35 fighter jet है वो अब तक का सबसे एडवांस तरीन फाइटर जेट है और अमेरिका ऐसे ही नहीं किसी भी एयर शो में अपना सबसे एडवांस फाइटर जेट भेज देता। तो इस फाइटर जेट को भारतीय एयर शो में भेजने के पीछे अमेरिका की क्या वजह है? तो इसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर अमेरिका से भारत एफ ट्वेंटी वन या एफ फिफ्टी ई एक्स में से कोई फाइटर जेट को सिलेक्ट करता है तो फ्यूचर में आगे जाके भारत को F-35 जैसा एडवांस फाइटर जेट भी मिल सकता है। तो आपको बात करूं कि जो एफ ट्वेंटी वन इसके अलावा एफ फिफ्टी ई एक्स है, यह दोनों ही फाइटर जेट कैपेबिलिटी के मामले में बहुत ही बढ़िया फाइटर जेट है। पर भारतीय वायुसेना इन दोनों में से किसी भी फाइटर जेट को परचेज नहीं करेंगी, क्योंकि अगर आप देख लो कि जो F twenty one fighter jet है वो एफ सिक्सटी का ही एक मॉडर्नाइज वेरिएंट है, जिसको पाकिस्तान एक बहुत ही लंबे टाइम से यूज़ कर रहा है, जिसके बारे में पाकिस्तान डेफिनेटली हर चीज़ जानता होगा कि इस फाइटर जेट के प्लस पॉइंट और इस फाइटर जेट के माइनस पॉइंट क्या है। और अगर इस चीज़ को इग्नोर भी करें तो भारत अपने दम पे ही एक लाइट कैटेगरी का तेजस, इसके अलावा तेजस मार्क टू के ऊपर भी काम कर रहा है। तो इसकी बहुत ही ज़्यादा कम पॉसिबिलिटी है, या तो बात करूँ ना के बराबर पॉसिबिलिटी है कि Bharat F twenty one fighter jet को सिलेक्ट करे। इसके अलावा अमेरिका के द्वारा ऑफर किया गया दूसरा फाइटर जेट है एफ फिफ्टी ई एक्स। तो जो एफ फिफ्टी फाइटर जेट है वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर और कैपेबल फाइटर जेट है, पर जो एफ फिफ्टी ई एक्स है फाइटर जेट एफ फिफ्टी का ही एक वेरिएंट है, जिसको पूरी दुनिया से अलग अलग एयरफोर्सेस रिटायर कर रही है या रिटायर करने वाली है। और एफ फिफ्टी ई एक्स को भी अमेरिकी एयरफोर्स ने एक बड़े नंबर में इंडक्ट भी नहीं किया है। और भारतीय वायुसेना में भी S U thirty M K I के स्वरूप में एक हैवी कैटेगरी का फाइटर जेट मौजूद है। तो यह दोनों ही फाइटर जेट भारतीय वायुसेना के लिए किसी भी काम के नहीं है।
तो इसकी संभावना बहुत ही ज़्यादा कम है कि अमेरिकी फाइटर जेट को भारतीय वायुसेना एमआरएफए डील के तहत सिलेक्ट करे। एक तरह से भारतीय वायुसेना को लुभाने के लिए अमेरिका ने अपना F thirty five A fighter jet Bharat के एरो इंडिया 2023 में भेजा है। अगर डायरेक्टली अमेरिका F-35 भी भारत को ऑफर करता है तो उसके लेने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है, क्योंकि अभी फ़िलहाल भारत का पूरा ध्यान AMCA के ऊपर ही है। तो अगर आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel and thank you for watching.